जी हाँ दोस्तों, मरने से पहले अतीक अहमद ने एक वीडियो बनाया था और उसे कहीं ना कहीं पता था कि वो मरने वाला है। ऐसा सीक्रेट वीडियो और सीक्रेट लेटर जो कि सुप्रीम कोर्ट को भेज दिया गया है और उसमें क्या कुछ लिखा हुआ है, कई सारे राज जो अब खुलकर सामने आने वाले हैं लेटर के माध्यम से, वीडियोस के माध्यम से, क्या है उस वीडियो में आगे दिखाएंगे, लेटर पढ़कर बताएंगे उस लेटर में क्या है जो सामने आया है। आपको बता दें दरअसल बीते दिन जो है माफिया अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ अहमद को गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। दोनों को प्रयागराज के कब्रिस्तान में रविवार रात दफन भी कर दिया गया। दोनों की शनिवार को उस समय हत्या की गई जब मीडिया कर्मियों के सवालों का जवाब दे रहा था दोनों। इस सनसनीखेज वारदात के बाद अब नई नई जानकारियां जो है सामने आ रही है, कभी सीक्रेट लेटर को लेकर तो कभी सीक्रेट जो है वीडियो को लेकर। वहीं आपको बता दें एक पत्र जो है वो प्राप्त हुआ है। दावा किया गया है कि अतीक ने अपनी हत्या से कुछ दिन पहले एक लेटर लिखा था। अतीक अहमद ने इस लेटर में जो है ये इस पत्र में सुप्रीम कोर्ट को संबोधित करते हुए लिखा था और इसे सुप्रीम कोर्ट को पोस्ट भी किया। आपको बता दें जेल में बैठे बैठे ये सारे कारनामे जो है अतीक अहमद ने किया था मृत्यु से पहले, हत्या से पहले। लेटर के खुलने के बाद कई अहम राज भी खुल सकते हैं। अभी लेटर को नहीं खोला गया है, जब सुनवाई होगी तो खोला जाएगा और वो जो है आपको बता दें सीधा सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गया है। सूत्रों के हवाले से ये जो खबर आई है वो हमने आपको बताया है। इतना ही नहीं, सूत्रों के अनुसार अतीक अहमद ने इस पत्र में अपनी हत्या की आशंका जताई थी। हत्या से ठीक दो हफ्ते पहले ये पत्र जो है लिखा था उसने जेल में बैठे बैठे। उसमें उसने सेवा में सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया को संबोधित करते हुए लिखा था। लेटर के आखिर आखिर में अतीक अहमद पूर्व सांसद जो है लिखा गया था उसको लेटर के अंदर। हालांकि लेटर के बारे में अभी और अधिक जानकारी जो है सामने नहीं निकल कर आई है, लेकिन आशंका जताई जा रही है दोस्तों कि इसमें कई छिपे हुए राज हो सकते हैं। अतीक के वकील ने इस लेटर के बारे में कहा, अतीक ने मुझसे कहा था कि उसे कुछ पुलिस अधिकारियों ने जेल में धमकी दी थी, उसे जान से मारने की धमकी दी गई थी। यह सब जानकारी जो है लेटर में मौजूद है। सिर्फ इतना ही नहीं, आपको बता दें वारदात से पहले अतीक और अशरफ लगातार हत्या की आशंका जताते रह रहे थे और जब साबरमती जेल से अतीक को प्रयागराज लाया जा रहा था तब भी उसे मारे जाने का डर बना हुआ था। वहीं उमेश पाल किडनैपिंग मामले में पेशी होने के बाद 28 मार्च की रात अशरफ बरेली जेल जब वापस लौटा तो उसने हत्या की आशंका जताई थी। मीडिया से बातचीत करते हुए अशरफ ने साफ तौर पे कहा था कि उसे फिर से दो हफ्ते बाद जेल से निकाला जाएगा और निपटा दिया जाएगा। उसने दावा किया था कि एक पुलिस अधिकारी ने उसे यह बात बताई है। हालांकि वह पुलिस अधिकारी कौन था, अशरफ ने उसका नाम नहीं बताया था उस पत्र के अंदर। वहीं अश-, अतीक के वकील का ये कहना है, आपको बता दें इन सभी जो है बातें मैंने आपको बताई है, ये पत्र के अंदर जो है अतीक और अशरफ दोनों के वकील ने ये खुलासा किया है और पत्र के अंदर और क्या कुछ राज छुपे हुए हैं, दबे हुए हैं, ये जो है कोर्ट में सुनवाई होने के दौरान जो है सामने आएगा। इतना ही नहीं, अशरफ और अतीक के वकील के पास एक दो मिनट का जो है वीडियो क्लिप भी है, जिससे साबित होता है कि उसे मारने की साजिश की जा रही थी पहले से। अब ये जो वीडियो है और पत्र है जो वकील के द्वारा बताया जा रहा है, अशरफ और अतीक के वकील के द्वारा, जो कि सुप्रीम कोर्ट में पेश किया गया है। अब अगली सुनवाई जब होगी तब सब कुछ साफ हो जाएगा।